सो हम बात कर रहे थे पावर की नवर की लेंसा पर मुला क्या है कि है कि आपने हेंडल को वो करना है एलाइन करना है ठीक है यह ब्लैक जो है जो इसका मå否 Sun इसका माने करना है तो झालिघ थो हम इसके साथ एलाइन करते हैं तो काम यह हो गया किसके साथ एलाइन करना है इसके बास्ट चिक करना है एक से तह लिड़ी हमने हमने उस को प्राइब कर दिया उसको चेंग के दिलर सपोज पुजिशन नंबर भी है और पुजिशन नंबर भी पे यह है कि आपका स्पेशली मैं इसकी जिकर करूंगा यह जो क्रॉस सिल है यह इस पुजिशन में चला गया कि आप माइनस जो है वो इदर आ गया ठीक है और प्लस जो आप दूसरा माइनस एड हो रहे है तो माइनस पावर जो है वो ज्यादा हो रहे है और इसमें आप देखें तो आपने उसकी पावर को डिक्रीज किया हुआ है अगर यह पावर आल लेडी करेक्टिंग सिलिंडर के पॉइंट 025 है ओपर से आपने क्रास सिलिंडर भी निट्रलाइज हो गया पावर जीरो हो गया फ्लैन हो गया कोई इफाक्ट नहीं इंक इस फुजिशन में जब यहां पर वो कैंसल करते हैं यहां पर आ को मजीद power चाहिए पिर आपने क्या करना है कि इस power को जो है point two five step से आपने increase करना है let's suppose आपने इसको जब increase करें तो ओवो zero point five डाप्टर हो गया राट्रेक सेलिंडर और फिर आपने power अपनी जगा पे हैं एकसे आपने जगा पे only power आपने increase करना है फिर once again आपने बूचिना है यह वाला position और यह वाला अगर वो still इस position को prepare कर रहे हैं admin के मज़ीद उनको power चाहिए हो आपने फिर 0.25 add करने admin 0.75 तक आपका final वो जो है power जो है cylinder का वो यहां पर चला गया ठीके इसके बाद अगर आपने चेक्ट किया तो वो कहता है कि इतना ज्यादा उसमें वो नहीं है difference नहीं है तो admin आप यहां तक आगए एक मिनट आप यहां पर very important चीज़ जो आपने यहां पर note करनी है इसको मैं अभी continue कर रहा हूँ लेकिन एक चीज़ आपने साथ साथ वियाद रखना है previous कौन सा एक्जामपल हमने लिया था मुझे वो जख लियाद नहीं कि हमने वजरत कोई spare वगएरा कुछ लिया था let's suppose मैं one ले लो one डाप्टर spare था और उसके साथ start में अगर आपको याद है तो हमारा ये वालत आए शेल ता और 90 एक्सेड और अरिजिनल ये अगर आपने first example ये ठीक है फिर उस example में हमने axis फर्स चिक क्या और axis को हमने convert कि 100 तो उससे ये बनाते हैं उससे ये बनाता कि जब axis हमने चिक क्या तो हमारे पास answer आए था ये वाला फिर उसके बाद axis जो verify हो गया तो axis के बाद हम power के तरह पाए और अभी final में हमें power जो है यहां तक आगया तो let's suppose यहां है यह भी लिख ले 0.75 और axis 100 अगर हम देखें यहां तक हमने कितना इसमें change किया 0.5 adapter ये देखें ना हमने 0.58 के इधर फिर 0.58 के इधर तो टोटल जो हमने जम मारा ओरिजनल से final तक वो 0.5 adapter हो गया अब एक rules आपने लिए यहां पर बना ले वो rules ये है मैं पहले rules आपको बता रहा हूँ फिर इसकी behind जो logic है वो logic आपको समझें कि rules सबको पता है कि हमने क्या करना है rules ये बता रहे हैं कि जब भी आप यह जो correcting cylinder है इस correcting cylinder की power को अगर आप increase कर रहे हो 0.5 adapter ये अगर आप increase कर रहे हैं इसके साथ ये माइनस इतना आप add कर रहे हैं जो भी आप कहें जैसे आपने यहां से यहां तक है कि तो add हो गया तो फिर आपने जो आपको जो स्पियर है यह वाला स्पियर के साथ आपने प्लस 0.25 को add करना है पता सब को है सब यह लोग यह बताएंगे जब आप इससे पूशेंगे तो वो बताएंगे कि जी हां जब आप cylinder को 0.25 adapter से इंक्रीज कर रहे है जो original cylinder है जो को देख अभी हमने इतना इंक्रीज किया तो compensation के लिए आपने 0.25 aid करना है सपियर के साथ अब यह सब को पता है लेकिन इसके behind logic जो हैं वो कुछ लोग को पता नहीं कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं बाई अगर आपको याद है सबसे पहले हमने start में के बात कहीं कि जब भी हम cross cylinder यूज करेंगे तो उसके लिए हमारा condition जो है और requirement यह है कि आपका circle of least confusion जो है ना वो रिटना पे होना बहुत जरूरी है आप इस चीज़ को डिस्टरब नहीं करेंगे जब आपने यह चीज़ डिस्टरब किया तो आपका cross cylinder वाला कहानी खतम होगा यह आपने start भी कहता है तो अब यहाँ situation है और आपने circle of least confusion को रिटना पे रखना ह कि आपने circle of least confusion तो डिस्टरब कि कैसे हमने डिस्टरब क्या जरा इदर देखें लेट स्पोज यह हमारे पास रिटना है ठीक है और उससे बिहाइंड जो ता स्टार्टिंग पॉइंट यह था कि सरकल अपने पास रिटना पे हैं एक फोकल पॉइंट यहां पे हैं दूसरा आपको पते हैं पर कहीं धारन जरा c्कि कि अंधर आब हम क्या करें हम से इंक्रीज करें जो और अपको प्तहिए कि सिल रहरें कारें कर रहें कर रिए मैं इसको हम बेखो करने की कोशिक कर रहे हमने पहले पॉजिशन सब्सक्राइब कर देडिया कि पूजिशन नमबर वन अभीopन जब इसको add कि 0.25 आपने addition दे दिया तो मैं आपको बताओ एक जड़ा मेरे साथ ही रहे यह वाला position जो है यह first वाला यह तो अपनी ही जगाव है न कि यह सिल हमने increase क्या सो यह back side वाला जो है यह अपनी ही original position पर है उसको हमने disturb ने जा लेकिन यह जो फस्ट यह position था यहां से उसको हमने यहां तक लाए इट मीन लेट्स पोज यह जो भी पास लेपे था लेकिन हमने करीब लाया रेटेना की तरफ क्यों करीब लेए वई क्योंकि हम इसको प्लस सारी माइनस इंक्रीज करें माइनस divergence को इंक्रीज करें वो इसकी बीच जो इंटर्वल है इसकी बीच में आ रहें तो आप इसकी बीच में दिये और एरे नहीं है तो वो इधर चला गया तो आपका सरकल अप्लीज कन्फीजिन जो है वो रिटेना से बेहाइंड चला गया और जब 0.5 डियाप्टर आपने सिल में एड़ कर दिया इसक अगर आप इसके बाद कंटिन्यू करना चाहा रहे हो आपना वो जिक्सक्रा सिलेंडर यूज कर रहे है और तब तक आपने इस पेर में एड़्जेस्मेंट नहीं किया इसको वापस रिटेना पे ले पिर मजीद जो है इस को नाइड को स्ट्रम को नाइड को कॉलाप्स करे स्ट्रम करें लेकिन अगर जब तक यह रिटेना पे नहीं है तो आपका काम नहीं चलेगा तो इसलिए इस चीज़ को वापस रिटेना पे लाने के लिए हम यहां पे पावर क्यों एड कर आपको पते ना कि कुई भी चीज़ अगर रिटेना के बिहाइंड है उसको हम रिट पावर प्लस जो है वो फोकल लाइन को फोसाई को आगे की तरफ टूर्ड रिटेना ला रहे हैं और मतलब भी हाइंड है तो वो मजीद चला जाएगा और इंट्रंट है तो वो तोड़ा सा करीब आ जाएगा ठीक है यह कंसिप्ट आपको सबसे पहले पता हैं तो अब यहा हम यहाँ प्लस नबर आपने एंट करना है अ्पलस प्लस चेह में केसा में थे आएगा जाएगा की आटेक्ट को हुगा ह्याँ प्लस नंबर आपने एयर्ड करना है प्लस स्पिया Kalba है ौइस को भी आगे कि तरुरा आगे और इसको भी तरफ तोड़ाű आगे की तरफ दोनों मिरीडियन को शेफ्ट करेगा आगे की तरफ तो सरकल अपने सिल को इतने आपने जगा पर यहां पर यहां पर यह सब कुछ करना है नहीं आपने इसको कर लिया 0.75 ठीक हो गया यह इसलिए कर रहे कि सरकल अपने अपने अगर हम इस पूरी कहानी को समराइज करें तो इसका भी क्या है स्पेशिटी पावर का पूरे अगर क्रास सेलिंडर की जब हम ऊक्रास के बात कीकि मेरे तो सबसे पहले हमारे पास था किस मारे पास circle of least confusion जो हो रेटिना पर होने चाहिए वो हमें पता चल गया है कि हम बेस्पियर जो है वो ये condition को ensure करेगा कि circle of least confusion अंदर रेटिना है इसके बाद हमने देखना है कि सिल है के नहीं है existence of the सिल तरीका में आलेडी बताएं अगर सिल है या आलेडी अगर आपको रेटिनास को किसे पता है या इसके अलावा जो है आपने subjective reflection किया जो भी किया आटोरेप से आपको पता चले कि हाँ सिल है या तो cross सिल से आपको पता चले कि सिल है कि सिल है या आलेडी आगर आपको पता है कि सिल है तो उसके कैसे करना है कि सरकल अपलिस कंफीजन को आपस में मिलाना है कि वो रिटेना पर आजए इसके बाद तब आपका क्रॉस सिल प्रोसीजर जो है वो सही तरीके से हो जाएगा एक चीज यहां पर आप नोट करें स्टार्ट में जब आप फाइनल एज्जिस्मेंट करें फाइनल ए फाइन फाइव और एक से जो था हंडड़ आया था ठीक है यह नंबर है अब इसमें भी आपने देखा है वो करना है एज्जिस्मेंट तो आपने अलड़ी कर दिया इसके बाद अब स्पेर की पावर को भी अप डाउन कर सकते हैं क्योंकि क्रास सिल से या से बैसिकली हमारा मकस्त यह होता है कि यह दो फुसाई था ना एक दूसे से इदर यह रिटिना है कि यह आपस में आ जाए तो हो सकता है कि आपने दोनों फुसाई को मिलाया है लेकिन रिटिना के बिहाइंड हो हो सकता है कि आपने दोनों फुसाई को मिलाया हो लेकिन वो रिटिना से आगे ह क्योंकि सिलने तो यह दोने को कॉलैप्स कर दिया फिर आपने इसी की साफ से एज्जेस्मेंट करना है लेट सब्सक्राइब अगर आपने यह वाले कंडीशन अचीव क्या है कुछ लोग क्या करते हैं मैं आपको एक मज़े की बात बताऊं जो स्पियर आपके पास रहा है ना बेस्ट विजिन स्पियर एक असान तरीका जब आपने सुना होगा जब आप वो कर रहे हूं स्पेशली इस्टिकमेटिक डायल इस्टिकमेटिक फेन वह लकां सिब सब कुछ कर रहे हूं कि यह आपका रिटिना है और रिटिना के ऊपर जो है आपका सरकल अपलीस तब धंके और जब दोनों रिटिना से इनफ्रंट आ जए तो पर क्या करते हैं कि वह सेरे इसेंटिक डायल में पहते हैं के एक सिलिदिन्ट्र पावर इंक्रीज गर्यू जब दोनों जो हैं पर पिर डिक्रीज करकर यहां तक ले जाते हैं लेकिन जाद रखें यह किनसिफ जब आप इस्टिग्मेटिक डायल और ये इस्टिग्मेटिक फैन वगए उन चीज़ के लिए कर रहे तो उसके लिए आपको आसानी हो जाएगी जब भी आप क्रासिल यूज करते हैं तो प्रासिल करें जो मैंने आपको तरीक बताया था कि स्टार्ट में आपने क्या करना है के सबसे पहले सिलेंडर उसको find out कर दिया उसके बाद उसकी Iaccis को और लास्टमे जो है अपने power की adjustment करने है और यहारे जो लास्टमे मैंने आपको बात बदाई कियास्टमें यह सारे जीया आपको याथ करने है अच्छा तो यह है कि आपने सरकल अपलीस कन्फिजिन रेटिना पर ने रखते इस चीज़ का आप श्याल नहीं लगते हैं कि का सरकल मैंने आपको पहले बदाई था कि इसका रेटिना पर होना बहुत बहुत जो जरूरी है अगर आपने स्टार्ट ही रंग स्पियर से लिया तो इसका मतलब है कि आपने सब कुछ जो है वो गलत क्या हुआ है ठीक है दूसरी बात यह है कि एक्सिज अब एक्सिज क्या है अगर पेशन्ट जो है वो सभी तरीके से आपको रिस्पॉंस नहीं दे रहा है वो लेट या अगर आप जल्दी जल्दी से क्रास्सिल को प्लिप देते हों उसमें वो पेशन्ट को सही तर др. आजरा की के समझे नहीं रहा शूम उप्लसुण को और और प्लस और माइनस उसमें अगर आप के लिए मसथयं अगर आप करते हो पावर चिक करते हैं उसमें आपने एक्सेज को जो है वो सही तरी के से एलाइन नहीं किया या अगर आप जो है एक्सेज को मालूम कर दे हो उसके साथ आपने कोई हैंडल के बज़ाए उस दूसरे चीज़ को पैरलल किया हुआ है तो यह ओल कुछ के लिए इतना काफी है